हेलो एवरीवन, मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा और आज हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे। टॉपिक का नाम है सामाजिक वैज्ञानिकों की दृष्टि में निर्धनता, यानी जो सामाजिक वैज्ञानिक होते उनके नज़रिए में निर्धनता होती क्या है। तो इस टॉपिक के अंदर सबसे पहले हम दो पहलुओं की बात करेंगे। पहला हम करेंगे सामाजिक अपवर्जन, फिर दूसरे पहलू असुरक्षा के ऊपर बात करेंगे। इससे पहले हम थोड़ा एक बैकग्राउंड समझते हैं। इसमें क्या बताया जा रहा है कि निर्धनता के अनेक पहलू हैं। जैसा कि हमने पढ़ा पिछली वीडियोस में कि निर्धनता होने के कोई एक कारण नहीं है। निर्धनता जो होती है वो कई कारणों की वजह से होती है। कोई बंदा गरीब एक कारण की वजह से नहीं, उसके पीछे हो सकता है कई सारे कारण हो। और ये देखा जाता है कि जो सामाजिक वैज्ञानिक है वो अनेक सूचकों के माध्यम से पता कर लेते हैं कि मतलब कई सारी चीज़ें देखते हैं और इससे वो पता करते हैं, डिसाइड करते हैं कि जो बंदा है वो निर्धन है या फिर नहीं है। अक्सर वो कौन से सूचक होते हैं, वो कौन से इंडिकेटर्स होते हैं, वो होते हैं आय और उपभोग। यानी वो देखते हैं कि वो बंदा कितना पैसा कमा रहा है और कितना पैसा खर्च कर रहा है अपने ऊपर, कितना ज़्यादा वो खाना पीने पे खर्च कर रहा है, कितनी फैसिलिटीज़ पे खर्च कर रहा है। इससे वो पता कर पाता है कि सोशल साइंटिस्ट कि वो बंदा जो है वो निर्धन है या फिर नहीं। लेकिन ये तो दो चीज़ें बेसिक है, आय और उपभोग। लेकिन जो सोशल साइंटिस्ट है अब और भी चीज़ों को देखकर ये पता करते हैं कि जो बंदा है वो निर्धन है या नहीं, आखिरकार वो कौन सी चीज़ें हैं। बेसिकली वो बेसिक फैसिलिटीज़ है। जैसे कि बेसिक फैसिलिटीज़ में क्या आता है, बेसिक एजुकेशन जिसे कहा जा रहा है निरक्षरता स्तर यानी पढ़ाई का लेवल, कुपोषण के कारण रोग प्रतिरोधी क्षमता की कमी, स्वास्थ्य सेवाओं की कमी, रोजगार के अवसरों की कमी, सुरक्षित पेयजल एवं स्वच्छता तक पहुंच की कमी। यानी जो बेसिक फैसिलिटीज़ है, ये सारी जो एक समाज में जो बंदा है ये सारी उसको बेसिक फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए। पीने का साफ पानी मिलना चाहिए, बेसिक उसको इलाज मिल जाए, ठीक है, बेसिक उसकी पढ़ाई हो जाए। अगर ये सारी बेसिक फैसिलिटीज़ एक पर्सन को मिलने में दिक्कत हो रही हो तो उसे भी सोशल साइंटिस्ट गरीब की कैटेगरी में रख देते हैं। आया ना इतनी बात समझ। अब आगे इसमें यही जिक्र किया गया कि सामाजिक अपवर्जन और असुरक्षा के बारे में हम विश्लेषण करते हैं, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे सामाजिक अपवर्जन। इसको समझाने से पहले मैं इसके अंदर जो भी पूरे बात बताई गई उसको मैं एक लाइन में आपको बताना चाहूँगा। सामाजिक अपवर्जन, इसको बहुत ही ध्यान से सुनना, ये बात ध्यान रखना, हो सके तो मेरे साथ साथ रिपीट भी करना। देखिए, सामाजिक अपवर्जन ये कहता है कि कोई भी बंदा इस वजह से से गरीब है जस्ट बिकॉज ऑफ उसके साथ सोसाइटी भेदभाव करती है। अगेन, कोई भी बंदा इस वजह से गरीब है क्योंकि समाज में सोसाइटी जो है उसके साथ भेदभाव करती है। आए इतनी बात समझ, ठीक है। अब हम इस स्लाइड है इसको समझने की कोशिश करते हैं सामाजिक अपवर्जन को।
कहा जाता है इस अवधारणा के अनुसार निर्धनता को इस संदर्भ में देखा जाना चाहिए कि निर्धनों को बेहतर माहौल और अधिक अच्छे वातावरण में रहने वाले संपन्न लोगों को सामाजिक क्षमता से अपवर्जित रहकर केवल निकृष्ट वातावरण में दूसरे निर्धनों के साथ रहना पड़ता है। इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाऊंगा। देखिए होता क्या है कि मान लेते हैं एक सोसाइटी है, ठीक है, इस सोसाइटी में अगर कोई भी गरीब बंदा आकर यहाँ पे रहने लग जाता है तो ये जो यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं ये इसके साथ भेदभाव करने लगते हैं, जस्ट because ये बहुत ही ज़्यादा निर्धन होता है, गरीब होता है। तो इसकी वजह से क्या होता है, जब इसके साथ भेदभाव होने लगता है तो उस सोसाइटी को वो छोड़कर, वो जगह जहाँ पे वो रहता है उस जगह को वो छोड़कर वो दूसरी जगह पर चला जाता है जहाँ पे उसी उसके तरह के ही लोग रहते हैं, उसके लेवल के, यानी जो पुअर पर्सन रहते हैं उन्हीं के साथ जाकर इसे रहना पड़ता है। आया ना इतनी बात समझ? चलिए एक और एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूँ, इससे आप पक्का रिलेट कर पाओगे, ठीक है। एक एग्जाम्पल हो या आपकी क्लास है, ठीक है। आपके क्लास में क्या होता है कि एक बच्चा है जो बहुत ही ज़्यादा वीक है, ठीक है, वो ये डिसाइड करता है कि मैं इंटेलिजेंट बच्चों के साथ में रहूँगा जो बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट है, पढ़ने में बहुत ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। सो वीक पर्सन जब उसके साथ रहने जाता है, उसके साथ बैठने की कोशिश करता है, उनके साथ अपने आ, दोस्ती अच्छे करने की कोशिश करता है, तो ये जो इंटेलिजेंट पर्सन है वो इसके साथ भेदभाव करने लग जाता है या इसका यूज़ करने लग जाता है। हालांकि अगर आप इंटेलिजेंट हो तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा करना बहुत ही गलत होता है। कोई बंदा वीक है या कोई बंदा पुअर है तो आप उसके साथ एक अलग तरीके से भेदभाव करो, ये करना गलत है। तो मैं ये चाहूँगा, क्योंकि आप मेरे स्टूडेंट हो, तो आप ऐसा ना ही करो तो बहुत ही अच्छा है। क्लियर? सो इस बंदे को फिर क्या करना पड़ेगा, जब इसके साथ इसको पता चलेगा, पागल तो है नहीं, इसको पता चलेगा कि इसके साथ इसका यूज़ किया जा रहा है, इसको पागल बनाया जा रहा है, तो ये बंदा क्या होगा, ये उन्हीं लोगों के साथ बैठना पसंद करेगा जो वीक होगा, ठीक है, क्योंकि वीक वाला बंदा इसके साथ भेदभाव नहीं करेगा वो, क्योंकि एक ही कैटेगरी के रहेंगे तो भेदभाव करने से नहीं, लेकिन वो इंटेलिजेंट के साथ आ तो इंटेलिजेंट वाले भले ही इसको बहुत ही ज़्यादा परेशान करके रख देगा। तो अगर एक बात सम-, समझो कि अगर बच्चा वीक वाला पर्सन इंटेलिजेंट पर्सन के साथ रहता तो आपको नहीं लगता है कि वो वीक वाला जो पर्सन होता उसकी जो बुद्धि है वो थोड़ी और अच्छी हो जाती, उसका जो बोलने बातचीत करने का जो तरीका है, पढ़ाई करने का जो तरीका है, समझने की शक्ति वो बढ़ जाती। ऑफ कोर्स उसके साथ रहता तो ज़रूर बढ़ती। तो इसमें यही बताया जा रहा है कि अक्सर अगर आप डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पे किया गया, भेदभाव किया गया, और भेदभाव की वजह से आपको केवल जो आपके जैसे वातावरण में जो लोग हैं उन्हीं के साथ जाकर आपको रहना पड़ता है। इससे आपका स्टैंडर्ड बढ़ता नहीं है, इससे स्टैंडर्ड आपका और ज़्यादा लो हो जाता है। क्लियर? क्योंकि वो वीक पर्सन के साथ आएगा तो इसका स्टैंडर्ड बढ़ा नहीं और ज़्यादा कम हो गया। आया नहीं इतनी बात समझ, क्योंकि उसे समझने में देन और ज़्यादा दिक्कत होगी। क्लियर? सो अगला अब बात हम करते हैं, इसी स्लाइड का दूसरा पार्ट है समान अर्थ में सामाजिक अपवर्जन निर्धनता का एक कारण और परिणाम दोनों हो सकता है। कारण और परिणाम दोनों है, मतलब यही, यही है सामाजिक अपवर्जन जिसकी वजह से हो रहा है और इसी का परिणाम भी है ये, ठीक है। कारण और परिणाम दोनों ही बहुत ही टेक्निकल वर्ड है, आप इसको ज़रूर समझने की कोशिश करो। कारण और परिणाम होता क्या है? कारण और परिणाम का मतलब यहाँ पर यह है कि इसी की वजह से हो भी रहा है और निर्धनता इसी का परिणाम भी है, ठीक है। मतलब कहने का मतलब यही है कि जो समा-, जो गरीबी है उसकी वजह से हो भी रहा है, कारण भी यही हो रहा है और इसका जो परिणाम है, जो रिजल्ट आ रहा है वो भी यही आ रहा है, मतलब गरीबी ही आ रही है। क्लियर। मोटे तौर पे ये प्रक्रिया है जिसके माध्यम से व्यक्ति या समूह उन सुविधाओं, लाभों और अवसरों से अपवर्जित रहते हैं जिसका उपयोग दूसरे यानी उनसे अधिक अच्छे करते हैं। यहाँ पे उनसे क्या कहा जा रहा है, अधिक अच्छे, जो उनसे उन मामलों में अच्छे हैं वो कर लेते हैं। यानी यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, भेदभाव किया जा रहा है कि उसको बेसिक फैसिलिटीज़ नहीं मिल पा रही और इस पर्सन को बेसिक फैसिलिटीज़ मिल पा रही है। इसी का एक एग्जाम्पल दिया जा रहा है कि भारत में एक जाति व्यवस्था है। जाति व्यवस्था की कार्यशैली जिसमें कुछ जातियों के लोगों को समान अवसरों से अपवर्जित रखा जाता है। इस प्रकार वो सामाजिक अपवर्जन में लोगों की आय में बहुत कमी करता है, बल्कि उससे भी अधिक क्षति पहुंचा सकता है। अब आगे बताया जाता है कि ये ऐसा क्या होता है, भारत देश के अंदर जाति व्यवस्था है। भारत देश के अंदर जाति व्यवस्था में क्या होता है कि हम पढ़े होंगे ऊंच नीच ऐसा करके होता है, क्लियर। सो अगर जो देखा जाए कि जो दूसरे लोग हैं, जो अपर कास्ट के लोग हैं, वो इन लोअर कास्ट के लोगों के साथ भेदभाव करते हैं और भेदभाव करने की वजह से उन्हें अच्छी जॉब्स नहीं देते, उन्हें अच्छी जगहों पे नहीं रखते। तब जब उनको अच्छी जॉब्स नहीं मिलेगी, अच्छी फैसिलिटीज़ उनको नहीं मिलेगी, तो उनका डेवलपमेंट कैसे होगा, और इसी वजह से वो पीछे रह जाते हैं। आया ना इतनी बात समझ? तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अगेन इसका समरी यही है सामाजिक अपवर्जन का कि लोगों के साथ सोसाइटी में जो है उनके साथ भेदभाव किया जाता है जस्ट because of उनका, उनके पास उतने पैसे नहीं है या वो निर्धन है, या किन्हीं कारणों की वजह से भेदभाव किया जाता है। इस भेदभाव का परिणाम ये निकलता है कि उस वो जो होते हैं वो डेवलप नहीं हो पाते और उनकी सिचुएशन वैसी की वैसी बनी रहती है या फिर डाउन भी जा सकती है। क्लियर। अगर ये ना किया जाए तो इम्प्रूव हो जाएगी, नो डाउट। अब आता है असुरक्षा। असुरक्षा को अगेन मैं एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। असुरक्षा का मतलब यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि कोई भी बंदा अगर देश के अंदर मान लेते हैं आपदा आती है, तो असुरक्षा उन बंदों को पहले इंडिकेट करेगा, उन लोगों के बारे में बताता है कि जो सबसे पहले इम्पैक्ट पड़ेंगे। आया ना इतनी बात समझ? आ, नहीं आया समझ? तो चलिए मान लेते हैं एक और एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल क्लास में इसको आपकी क्लास है क्लास है, बहुत ज़्यादा शोर मचा रही है, ठीक है, बहुत ज़्यादा शोर मचा रही है और आपके फिर जो पीटी टीचर है वो क्लास के अंदर आ, वो बहुत ही गुस्से में और उन्होंने ये मूड बनाया कि सब बच्चे पिटेंगे, सब बच्चे बस सब बच्चे जो है एक एक या दो दो डंडे खाएंगे। तो आप मुझे बताओ कि सबसे जो बंदा सबसे पहले कौन पिटेगा? तो आप कहोगे कि सर इस वक्त जो सबसे असुरक्षित पर्सन है वो है सबसे आगे वाला बंदा, हम मैं पीछे बैठ रहा हूँ, ठीक है, प्रॉब्लम तो मेरे को भी इम्पैक्ट करेगी, डंडे तो मुझे भी पड़ेंगे, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मेरे तक आने में भी टाइम है। जो सबसे आगे वाले बच्चे हैं जो आगे बैठे हैं उनको सबसे पहला डांट पिटाई उनकी सबसे पहले शुरू होगी, ठीक है, फिर बाद में कहीं जाके मेरा नंबर आएगा। तो आज सुरक्षा यही बताता है कि अगर देश के अंदर कोई आपदा आ गई तो कौन से वो लोग हैं जो सबसे पहले इम्पैक्ट होंगे, कौन से वो लोग हैं जिन पे सबसे पहले असर पड़ेगा। जैसे कि अभी कोरोना आया, ठीक है, कोरोना ने सबको इम्पैक्ट किया, नो डाउट, अमीर से अमीर हो, गरीब से गरीब हो, हर कोई इम्पैक्ट है, लेकिन सबसे पहले कौन इम्पैक्ट हुआ? सबसे पहले इम्पैक्ट हुआ लेबर्स, ठीक है, जो दिहाड़ी मजदूर हैं, क्योंकि बंद हो गया, दिहाड़ी से उनका काम चल रहा है, ठीक है, और वो उनको पैसे नहीं मिल पा रहे, तो सबसे पहले वो इम्पैक्ट हुए। बाद में कहीं जाके धीरे धीरे और भी कैटेगरी और भी सेक्टर के लोग इम्पैक्ट हुए, लेकिन सबसे पहले ये लोग हुए। आए ना इतनी बात समझ? तो अब हम इसी को समझ रहे हैं। अगर ये समझ में आ चुका है तो नो डाउट आप आगे कर सकते हो। वैसे तो आ, बस इसी के साथ ही अपना टॉपिक ख़त्म हो जाता है। अगर आपको ये असुरक्षा समझ में आ गई है तो आप नो डाउट आप वीडियो को ख़त्म कर सकते हो, कमेंट शेयर कर सकते हो। मेरा ये हैंडल्स है, यहाँ पर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हो, लेकिन मैं इस टॉपिक को आपको समझाने जा रहा हूँ, ठीक है, और अच्छे डिटेल वे में। निर्धनता के प्रति असुरक्षा एक माप है जो कुछ विशेष समुदाय जैसे कि पिछड़ी जाति के लोगों में ये देखा जाता है कि पिछड़ी जातियों के सदस्य या फिर व्यक्ति जो विधवा या शारीरिक रूप से विकलांग व्यक्ति हैं, ठीक है, जिनका मतलब जो शारीरिक रूप से अच्छे नहीं है या वो कोई विधवा है या कोई पिछड़ी जाति का है, ये भावी वर्षों में निर्धन होने या निर्धन बने रहने की अधिक संभावना जताता है कि ये ऐसे लोग हैं कि जो आने वाले समय में ये बताता है कि आने वाले समय में यह तो निर्धन बने रहेंगे, अगर ये निर्धन है तो आने वाले सालों में भी ये निर्धन बने रहेंगे, या फिर ये लोग आने वाले समय में निर्धन हो सकते हैं, ये असुरक्षा बताता है। असुरक्षा का निर्धारण परिसंपत्तियों, शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार के अवसरों के रूप में जीविका खोजने के लिए विभिन्न समुदाय के पास उपलब्ध विकल्पों से होता है। अब ये कैसे पता करते हैं सर कि मतलब आप क्वेश्चन में आएगा सर ये आप कैसे पता कर पा रहे हो कि जो बंदा ये आने वाले समय में गरीब हो जाएगा या गरीब बना रहेगा? तो इसको पता करने के लिए हम कुछ चीज़ें देखते हैं कि उसकी पढ़ाई कितनी है, उसके पास कितना पैसा है, उसकी स्वास्थ्य से, स्वास्थ्य कैसा है, उसके पास क्या रोजगार है या नहीं। अगर इन सारी चीज़ों का अभाव रहेगा तो नो डाउट कोई भी हो, आप क्या मैं क्या, कोई भी कह देगा कि हाँ सर ये बंदा जो है आने वाले समय में प्रॉब्लम में फंस सकता है। वही इसके समुदाय के पास उपलब्ध विकल्पों से होता है, हमने पढ़ लिया। इसके अलावा इसका विश्लेषण प्राकृतिक आपदाओं जैसे भूकंप, सुनामी, आतंकवाद आदि मामलों इन समूहों के समक्ष विद्यमान बड़े जोखिमों के आधार पर भी किया जाता है। अतिरिक्त विश्लेषण इन जोखिमों से निपटने की उनकी सामाजिक और आर्थिक क्षमता के आधार पर किया जाता है कि अगर कोई भी ऐसा प्रॉब्लम होती है तो क्या उनके पास वो आर्थिक या सामाजिक क्षमता है जिनकी वजह से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। मतलब अगर ये चीज़ें हो गई तो क्या उनके पास इतनी एबिलिटी है, क्या उनके पास इतना पैसा है कि वो इन प्रॉब्लम प्रॉब्लम से आराम से डील कर ले जाएंगे और उन पे उतनी लाइफ में उनका इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। वास्तव में सभी लोगों के लिए बुरा समय आता है, ठीक है, चाहे कोई बूढ़ा हो या भूकंप हो। अब बूढ़ भूकंप आएगा तो ये थोड़ी ना देखेगा बूढ़ा है तो निपटा दो, जवान है तो अभी और जिएगा तो इसे रहने दो, ऐसा कुछ नहीं होता। नौकरियों की उपलब्धता में कमी, दूसरे लोगों की तुलना में अधिक प्रभावित होने वाली बड़ी संभावना का निरूपण ही सुरक्षा है। वही अगेन कंप्लीट क्या कर दिया जाए कि आ, बड़ी संभावना का निरूपण ही असुरक्षा असुरक्षा है कि दूसरे लोगों की तुलना में जो लोग सबसे पहले प्रभावित होंगे या अधिक प्रभावित होंगे उन्हें ही असुरक्षा की कैटेगरी में रखा जा रहा है। तो इसी के साथ अपना ये असुरक्षा और जो हमारा सामाजिक अपवर्जन था वो ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छे से लगी होगी, अच्छा समझ में आया होगा। आप मुझे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हो, ये मेरा Instagram और Twitter का हैंडल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सीधा डायरेक्ट लिंक है, सीधा क्लिक करो, सीधा आपको मेरी लोकेशन पे पहुंचा देगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट किए बिना तो जाना ही मत, ठीक है। कमेंट करके ज़रूर जाओ, लाइक करके ज़रूर जाओ और दोस्तों में शेयर करो। इन तीनों में से कोई भी दो काम कर लो, लाइक कर दो, कमेंट कर दो या फिर शेयर कर दो। दो काम है, आप अपने हिसाब से देख लो कि आपको क्या करना पसंद है, ठीक है। दो काम तो कर ही सकते हो ना एटलीस्ट। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Once again thank you so much. मिलते हैं आप बाय बाय।